आपको याद है, बच्पन में वो कौन सा खेल था जो आपको सबसे ज्यादा पसंद था? कबड़ी, कंचे, गिली, कैरम, पासे, क्रिकट, लगोरी, पतंग बाजी, साप सीधी, मंकला खेल, खोखो, छुपन छुपाई, हमारे पास खेलों की एक लंबी सूची है, लेकिन एक ऐसा खेल है जो हम सभी खेलना पसंद करते थे, वो खेल जो हम नदी, तालाब, जील, में और बारिश में खेला करते थे, हमारे पूरवज किसान थे, और हमारे शरीर पर लगी गीली मिट्टी, हमें अच्छी लगती थी, लेकिन हमारी आने वाली पीड़ी, उस पानी के लिए तरसेंगी, जिसमें हम खुशी-खुशी खेला करते थे, आपको यकीन नहीं होगा पानी की कमी के चलते, महराश्ट्र के लातूर जिले में टकराव को नियंतरत करने के लिए धारा 144 लगाई गई थी, इसके अंतरगत पानी के सुरोतों के निकट लोग समुह में नहीं खड़े हो सकते, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? थोड़े समय में वो जगह, जहां हम मस्ती से खेला करते थे, लड़ाई का मैदान बन जाएंगे, जहां शहर के लोग पानी के लिए लड़ाई करेंगे, हम इस तथ्य से कैसे इंकार कर सकते हैं, आने वाले समय में राज्य और देश आपस में लड़ाई नहीं करेंगे, क्य हमें पानी को खरीदना भी पड़ेगा? क्या उन्हें यकीन होता? लेकिन आज ये बात सच है. इसी तरह से पानी के लिए विश्व युद्ध की संभावना भी है. पानी की समस्या चक्रवात या भूकम जैसी प्राकृतिक घटना नहीं है. क्या हम इसके लिए जिम्मेदार है पेड़ों की जड़ें नदियां और धाराएं बनाने के लिए पानी को सहेजती है. अगर हम पेड़ों को काट दें तो बारिश का पानी कहा चाएगा? समुद्र में जहां वो किसी काम का नहीं रहेगा. गोदावरी नदी का जल स्रोत सूख चुका है. 40 प्रतिशत क्रश्ण नदी उजाड हो चुकी है. गंगा नदी कितने समय तक 1280 रह पाएगी पता नहीं. कावेरी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं. वर्ष 1989 में 22 नदियां प्रदूशित थीं, लेकिन आज ये संख्या बढ़कर 302 हो चुकी है. इस सुची में जीलें और तालाब शामिल नह लुप्त हो चुकी है. क्या हम ये कह दें कि हमारे गरीब किसान का 84 वा नंबर है? अभी तक 2 लाक. मुझे क्या फर्क पड़ता है अगर खेती ना रहे तो? क्या बस यही बात है? हमें अपनी बुनियादी जरूरतों के बारे में सोचना होगा. जैसे किसी जमाने में हम टमा पाटर निर्यात करती थे. लेकिन आज हम चीन, नेपाल और नेदरलैंड से इसका आयात करते हैं. यही हाल गेहू और आलू का है. तो कीमतें क्यों नहीं बढ़ेंगी? इसी तरह से पानी के कारण भी नई समस्याएं पैदा हो रही हैं. अब आपको समझ में आया, पानी की स समस्या का सामना करना पड़ेगा. इस स्थिती में उद्योग को अभी के मुकाबले में 30 गुना अधिक पानी की जरूरत होगी. इसी तरह से कृशी और बिजली उत्पादन के लिए बहुत सारे पानी की जरूरत होगी. हमेशा की तरह अगर हम इन आकुनों पर ध्यान नहीं देंगे तो पानी की समस्या हमारी जिन्दगी को नरक बना देगी. साफ शब्दों में आपको कैसा महसूस होगा अगर लोग आपको आपका गाउं छोड़ने को कहें. लोग अपने गाउं को छोड़कर अलग-अलग देशों में बस रहे हैं. इरान, अफगानिस्तान, पाक समस्याएं पैदा हो जाएंगी. आपात स्तर पर शहर जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे. हम कहां जाएं? क्या हमारे आशू सूखी नदियों को भर सकते हैं? अब हम क्या कर सकते हैं? एक ही तरीका है और वह है व्रिक्षा रोपन. बड़ी नदियों के दोनों किनारों पर एक किलोमेटर और छोटी नदियों की किनारों पर आधा किलोमेटर दूर तक पेड़ लगाएं. ऐसा करने का अधिकार केवल सरकार के पास होता है. आईए सांथ मिलकर इस समस्या के बारे में सभी को बताएं ताकि सरकार इसके लिए कोई कदम उठाए. हमारी नदियां जो हमारी जीवन रिखा है, उनको जिरनोधार के साथ आईए अपना भविश सुरक्षित करें. मत भूलें, हमारे पूरवज किसान थे और गीली मिटी हमें कितनी पसंद थी. अगर हमने समस्या का समाधान नहीं निकाला, तो हमें अपनी मात्र भूमी से रिफ्यूजियों क तरह जाना पड़ सकता है. हमारे आनी वाली पीड़ी हमें माफ नहीं करेगी. सोचने का समय चला गया. बिना सुरक्षित पीने के पानी के हर 21 सेकंड में एक बच्चा मर रहा है. क्या पानी बहुत तेजी से कम हो रही है? नहीं. कुछ है क्या है? बहुत कि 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 व्रेटाइ को अथा है, क्या है कि व्रेटाः व्रेटाई जहत nova है.